भारती सिनेमा के दिगज कलाकार दिलिप कुमार का 98 साल की उम्र में निधन हो गया है दिलिप कुमार लंबी समय से बिमार चल रहे है दिलिप कुमार का चले जाना भारती सिनेमा के लिए पड़ी शती है अब उनके फैंस से लेकर भारती फिल्मी जगत के लोग उने सोशल मीडिया पर याद कर रही हैं और श्रदांजरी अर्पित कर रही है दिलिब कुमार ने भारती सिनेमा को कई फिल्में दी और उनकी खास फिल्मों की वज़ा से उनने ट्रेजडी किंग भी कहा जाता है इसके बाद वो ट्रेजडी किंग के नाम से मशूर जरान उनने ट्रेजडी किरदार निभाय थे और इसकी वज़े से ना सिर्फ उनका ये नाम पड़ाबल की कहा जाता है कि इन गंबी रोल के चलते उनने डिप्रेशन की दिक्कत भी हुई थी और उसका इलाद चला था फिर उन्होंने हलके फुलके किरदारों के साथ वापसी की और खास बात ये रही कि लोगों को उनका ये अंदाज भी काफी पसंद आया अगर उनके ट्रेशिक किरदारों की बात करें तो 1950 में आई फिल्म बाबल में एक अमीर आदमी का किरदाने भाया था इसके साथ ये फिल्म दाग, मुगल आजम, दीदार, तराना, देवदास, नयादौर, जौर्वाटा, मधुमती जैसी कई फिल्मे आई जिन्होंने दिल्ब कुमार को प्रेजडिक किंग का नाम दिलाया इन फिल्में देवदास और मुगल आजम काफी चर्चा में रही अगर दिल्ब कुमार के करियर की पहतरीन फिल्मों की लिस्ट बनाई जाए तो लिस्ट काफी लंबी हो सकती है लेकिन अगर सिर्फ पांच बेस्ट फिल्मों की बात हो तो उसमें मुगले आजम, नया दौर, देवदास, राम और शाम, गंगा जमना का नाम जरूर शामिल होगा उन फिल्मों को सिर्फ फैंस ने नहीं बलके क्रिटीक्स ने भी सराहा आज भी इन फिल्मों को देखना लोग पसंद करते हैं